हाई दोस्तों स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल सब को मैं थाएगा आज हम लोग पच्छांतर के बारे पढ़ेंगे इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग उनने भिन्नों का जोड घटाना गुडा भाग देखाता जिन बच्चों को भिन्नका जोड घटाना गुडा भाग नहीं आता है वो इसके पहले वाले वीडियो को जरूर से देख ले चलिए आये तो सुरू करते हैं पच्छांतर किसी भी समीकिलड की दो पच्छ होते हैं ठीक है बच्चो क्या किसी भी समिकिलर की दो पच होते हैं, एक को बाया पच कहते हैं, और एक को क्या कहते हैं, दाया पच, इसी बाया पच को हम लोग साट कर्ट में LHS कहते हैं, जिसका फुल फार्म होता है left hand side, क्या left hand side, और दाया पच को हम लोग क्या कहते हैं, साट कर्ट म या रासि को क्या किसी भी संख्या या रासि को एक पच्छ से दूसरे पच्छ में ले जाना पच्छांतर कहलाता है ठीक है यही सबसे महतव पोड़ है बच्चोision, इसे जो जान लेगा उसका समीकरड का सवाल नहीं गलत होगा जल्दी ठीक है क्योंकि किसी भी समीकरोड कहल कर और बच्चे यहीं पर बहुत जादा गलती करते हैं बच्चों को समझ में आता है कि हम जब एक पच्छ से दूसरे पच्छ मिले जा रहे हैं तो प्लस को माइनस में बदले कि गुडा में बदले कि भाग में बदले तो आज हम लोग basic सिक्डम देख लेंगे और हमारा concept clear हो जाएगा चलिए यह देखते हैं तो फिर क्या है जब मालेजी प्लस दिया है और यह प्लस किधर है हमारा मालेजी बाएं पच्छ में है ठीक है जब हम लोग इसे दाहीने पच्छ में लेकर जाएंगे तो यह किसमे मालेज ये दाएं पच में दिया है और हम इसे बाएं पच में लेकर जाएंगे तब ये किसमें कनोर्ड होगा माइनस में चाहे आप बाएं से दाएं ले जाएं चाहे दाएं से बाएं ले जाएं अगर प्लस दिया है तो हम इसा किसमें कनोर्ड होगा माइनस में ठीक है बच् जब गुड़ा दिया है, एक पच्छ से दूसरे पच्छ में लिकर जाएगा तो किसमें बजलेगा, भाग में यहां पर एक पॉइंट और एट कर लेजएगा, हम लिखे नहीं है क्या, अगर भाग दिया है, तो किसमें बदल जाएगा गुड़ा में ठीक है कोई चीज वर्टेम लिखा है यानि कि भागे में है तो वो जब एक पच्छ से दूसरे पच्छ में जाएगा तो किसमें बदल जाएगा गुड़ा में ठीक है बच्छो वैसे ही अगर वर्ग दिया है तो वो किसमें बदल जाएगा वर्गमूल में जैस दो चल जाएगा क्या करड़ी बन जाएगा इतर यह क्या हो जाएगा वर्ग किसमे कनोड हो गया वर्ग मूल में ठीक है बच्चो वैसे ही यहाँ पर देखिए इसका उल्टा भी होता है जैसे अगर मालीजी आपका वर्ग मूल है करड़ी में दो दिया है बराबर 4 प्लस x दि जैसे वर्ग क्या होता है वर्ग मूल में बदलता है तो वर्ग मूल किसमें बदलेगा वर्ग में ऐसे यहाँ पर भी देखिए अगर घं एक पच्च से दूसरे पच्च में जाएगा तो क्या हो जाएगा घं हो जाएगा ठीक है देखिए यह नीचे दिया भी है चलिए था माइनस में, गुडा भाग में, और भाग गुडा में, माइनस प्लस में, वर्ग वर्ग मूल में, घन घन मूल में, वही सारे नियों यहाँ पर हम लोग अब एपलाई करेंगे, जैसे हम लोग के सामने एक प्रस्ण दिया है, टू यक्स माइनस साथ बरावर टू यक्स बट्टा तीन प्लस पंदरा, ठीक है बच्चों, क्या दिया है, टू यक्स माइनस साथ बरावर टू यक्स बट्टा तीन प्लस पंदरा, सबसे पहले तो हम लोग इसमें चर रास्य और अचर रास्य को अलग कर रखेंगे, यानि कि जो चर रासी है उसे एकसाइट जो चर रासी है उसे एकसाइट कर लेंगे चर रासी कौँ से है जिसमें एकस लगा जैसे यहाँ पर 2 एकस बट्टा 3 है तो उसे हम क्या करें एकसाइट लेते हैं और जो चर रासी हम लोग का उसे क्या करें एक साइड लेते जाएं चलिए आगे करते हैं दिखते हैं जैसे यहाँ पर 2x दिया है अब यहाँ पर 2x बट्टा 3 के सामने क्या है हम लोग का जहां कुछ नहीं होता हुआ पर प्लस होता है ठीक है बच्चो इसके पहले वाले वीडियो में भी हम बताएं जो बच्चे पहले बट्टा 3 वैसे लिख देंगे ऐसे ही बराबर प्लस 15 को वैसे ही रहने दिये हैं और 7 क्या है माइनस है और जब माइनस इधर से इधर जाएगा एक अच्च से दूसरे पच्च में तो माइनस क्या होता है प्लस होता है अभी उपर बता है तो माइनस 7 क्या हो जाएगा प्ल 3 यानि कि 3 ही आएगा तो 3 को हम लोग क्या कर लिए ले लिए ठीक है 3 क्या होगे हम लोग का LCM अब यहाँ पर जो 1 का भाग 3 में देंगे और 3 का गुड़ा 2x में कर देंगे एक 3 दूना 6x एकदम बेसिक से बतारे बच्चों समझेगा ठीक है अब फिर उसके वाद यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस टू यक्स अब बरावर यहाँ पर 15 प्लस साथ बाईस चो यक्स में से दो यक्स जाएगा तो कितना हैगा चार यक्स और बट्टाम तीन वहीं से यहाँ पर क्या हो जाएगा 22 यहाँ चार चट और यहाँ पर देखिए चार यक्स तो चार यक्स का मतलब कि एंसर आ जागा ठीक है बच्चो सबको समझ में आया अगर नहीं समझ में आया तो आपको comment box में हमको लिखेगा हम फिर से आपको समझाएंगे एक और example लेके ठीक है चलिए आगे आगे देखते हैं अगला question देखी question number 2 ठीक है यहाँ पर क्या दिया है हम लोग सामने 4x बट्टा 3 माइनस 9 बट्टा 8 बरावर 1x बट्टा 3 प्लस 20 बट्टा 10 ठीक है यह वही नियम लगाएंगे हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर जो 4 संख है उनको एक साइड ले लेंगे जैसे यहाँ पर 4x बट्टा 3 एक सबिते हैं यह सब्टा 3 प्लस में तो इधार आएगा मैनस में मैंसx बट्टा 3 अब बाकि 33 बट्टा 10 को वैसे स़ारण ने देते हैं और यहाँ पर नूबट्टा 3 प्लस मां हो जाएगा फ्लस ड्मृस 9 बट्टा 8 यहाँपर क्या करेंगे 3-3 हर समान है तो यानि कि फिर यहांवां देंगे 5 से भाग से भाग देंगे ठीक है अब गुड़ा कर धेंगे जह है दो गुड़े दो गुड़े दो गुड़े पांच यानी कि दो दूना चैर दूना हाट 5 चालीस तो हम लोग करें बच्छों अब यहाँगा 90 है एंहाँorial कि 40 टीक है का गुड़ा जब 23 में करेंगे तो कितना प्रापत होगा 92 ऐसा यहां पर 8 का भाग हम लोग 40 वे देगे तो कितना बार जाएगा 5 बार फिर 5 क का गुड़ा जब 9 में करेंगे तो बचेगा क्या यक्स यक्स कमान कितना जाएगा 137 बटा 40 अब जब 137 में 40 से भाग देंगे हम लोग तो 40 अब हटा हीःगła तो कितना हैगा 7 तो यही पर क्या हो जाएगा 40 हर में चला जाएगा और 3 भागफल यहाँ पर और 6 फल उपर यानि कि 3,7,7,8,4 यह हम लोग के हो जाएगा एंसर हो जाएगा ठीक है बच्चो आईए अब तिर्य गूड़ा देखते हैं यहाँ पर भी अच्छे बहुँ जादा गलती कर देते हैं कि तिर्य गूड़ा नहीं करने आता है देखिए तिर्य गूड़ा कैसे करते हैं समीक्रड के बाय पच्च क्या समीक्रड के बाय पच्च के अंसर का दाहिने पच्च के हर से गूड़ा करें और बाय पच्च के हर का दाहिने पच्च के अंसर गूड़ा तिर्य गूड़ा कर लाता है देखिए अगर माल लेजे हम लोग पास A बट्टा B बराबर C बट्टा D है ठीक है तो समीकरण के बाएं पच्छ का अंस तो समीकरण के बाएं पच्छ का अंस के हो जाएगा कि और दाहिनी पच किए अससे इससे गुडा कर दिए यह लोग क्या होगा तेर्य गुडा हो जाएगा ऐसे हैं लोगते हैं कोई गल्ती करेगा ठीक है आगे आगे देखते हैं निर्देश आगे बच्छो नीचे देगे समक्रेट में एक्स का मान गयात करते हैं क्या जैसे हम लोगों के सामने सवाल दिया गया है 2X प्लस 3 बटा 1 प्लस 8 बरावर 3 बटा 4 तो अभी हम लोग तिर्या गुड़ा का नियम सीखें क्या बाए पच्छ का जो अंस है यानिकर 2X प्लस 3 इसका गुड़ा किसे करेंगे दाय पच्छ का जो हर है तो यह चला जाएगा इधर तो इसका गुड़ा इसमें हो जाएगा ब इस वाले के पच्छ के निचे से और जो यह दिख रहा है इसका गुड़ा किसे कर देंगे दाय पच्छ के अंस से ठीक है तो यह किये हैं हम लोग यह गुड़ा इसमें हो गया है ठीक है और यह वाला गुड़ा इसमें हो गया है तो क्या होगा है आगे दिखते हैं अब जब 4 का गुड़ा 2X में करेंगे तो कितना जाएगा 8X फिर 4 का गुड़ा 3 में करेंगे तो कितना जाएगा 12 अब फिर 3 का गुड़ा 1 भी करेंगे तो 3X और 3 का गुड़ा 8 में करेंगे तो 8 तरीका 24 अब चरवाले को X हैड ले लेते हैं तो 8 X है और 3 X को इधर लेते हैं ठीक है जितने भी X है उसको X है ले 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 और जिनमें X नहीं है उनको क्या करते हैं हम लोग एक साइड ले ले लेते हैं ठीक है आई जिसे यहाँ पर सवाल दिया है ना 2 X प्लस 3 क्या 2 X प्लस 3 बट्टा X प्लस 8 बराबर 3 बट्टा 4 तो यहाँ पर क्या करेंगे जो नीचे है इसका गुड़ा किस से करेंगे इसके हर से और इसका गुड़ा किस से करेंगे इसके हर से इ ठीक है तो 4 का गुड़ा 2x में 8x 4 का गुड़ा 3 में करेंगे तो 12 और 3 का गुड़ा 3x और 3 का गुड़ा 8 में करेंगे तो कितना आजाएगा 24 अब हम लोग क्या करेंगे जितने भी यक्स वाले हैं उनको एक साइट कर लेते हैं जैसे इधर 8x है और यह प्लस 3x है तो इधर प्लस 12 में बदल जाता है तो क्या होता है तो इधर 5x में इंधर चला जाएगा तो 12 यह हम लोग क्या हो जाएगा एंसर हो जाएगा ठीक है आगे आगे देखते हैं question number 2 क्या है 2 x minus 3 बट्टा में 2 minus x बराबर क्या है minus 4 बट्टा 3 ठीक है तो यहाँ पर बच्चे confusion जाते हैं कि minus किस के साथ जाएगा 4 के साथ के 3 के साथ तो बच्चो यहाँ पर कोई confusion की बात नहीं है minus उपर है चाहिए नीचे ठीक है दोनों का ही condition में मान एक ही हाएगा ठीक है तो हम लोग क्या करते हैं उपर ही राने देते हैं चलिए आएगे देखते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 2 x minus 3 में 3 का गुड़ा हो जाएगा ठीक है यहाँ पर देखिए एक line हम साथ कट में कर दिया है जैसे 2 x minus 3 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसमें 3 का गुड़ा हो जाएगा और यहाँ पर जब minus 4 हो इसे ही रहेगा और क्या हो जाएगा 2 minus x ठीक है फिर 3 का गुड़ा जब 2 x में होगा तो क्या हो जाएगा 6 x मिल जाएगा फिर 3 का गुड़ा माइनस 3 में होता है तो क्या हो जाएगा माइनस 9 मिल जाएगा ऐसे फिर यहाँ पर देख लेते हैं माइनस 4 का गुड़ा माइनस 2 में होता है तो क्या हो जाएगा माइनस का गुड़ा माइनस में होता है तो क्या हो जाएगा माइनस का गुड़ा जब माइनस में होता है तो क्य माईनस, यक्स-वालो को एक set कर ले हम लोगा इधर 6x है प्लस 4x है तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा? माईनस 4x, माईनस 8 को ऐसे है रहने द माईनस प्लस हो जाएगा तो प्लस 9, 6x में से 4x गे है, 2x माईनस 8 है प्लस 9 है ठीक है? इसका भी जोड घटान लग बता है कि एक माइनस होता है दोसरा प्लस होता है तो क्या होता है मैसा माइनस होता है और चिलना किसका लगता है बोड़े वाले का तो आठ में से नो हो जाएगा यानि कि नो में से आठ जाएगा तो कितना जाएगा तो धार की जरूरत है अगर कोई भी पॉइंट नहीं समझ में हो तो उसको पूछिए हम फिर से और अच्छे से नेश्ट पार्ट बना कि उसे और अच्छे से समझाएंगे धन्यवाद दोस्तों